देश के जाने माने बिजनेसमैन और टाटा संस के फॉर्मर चेयरमैन साइरस मिस्त्री को 6 सितंबर को नम आंखों से विदाई दे दी गई। पारसी समुदाय से होने के बावजूद साइरस का अंतिम संस्कार उनके निधन के दो दिन बाद वर्ली के इलेक्ट्रिक क्रेमेटोरियम में हिंदू रीति रिवाज से हुआ, जो चर्चा का विषय बन गया। यूँ तो साइरस को अंतिम विदाई देने कई बड़ी हस्तियां आई, लेकिन जिसने सबका ध्यान अपनी ओर खींचा वो है रतन टाटा की बानवे साल की सौतेली मां Simone Tata, जिनका व्हीलचेयर पर साइरस के लास्ट राइट्स में पहुंचना सुर्खियों में आ गया, जबकि खुद रतन टाटा ने अभी तक साइरस के निधन पर कोई बयान नहीं दिया है और ना ही वो साइरस को अंतिम विदाई देने पहुंचे थे। तो फिर क्यों Simone Tata साइरस को अंतिम विदाई देने पहुंची, बताएंगे सब, और ये भी कि कौन है Simone Tata जिन्होंने cosmetic brand Lakme की कमान संभाली। नमस्कार, मैं हूं कीर्ति और आप देख रहे हैं News Tak. सिमोन रतन टाटा की सौतेली मां है, लेकिन आपको शायद ये न पता हो कि वो मूल रूप से स्विट्जरलैंड के जिनेवा से हैं। वो एक टूरिस्ट के तौर पर भारत आई थी जब रतन टाटा के पिता नवल टाटा से उनकी मुलाकात हुई और फिर लगभग दो साल के बाद दोनों ने शादी कर ली। शादी के बाद सिमोन मुंबई में ही सेटल हो गई। इस शादी से रतन टाटा के सौतेले भाई noel tata का जन्म हुआ, जिनकी शादी cyrus mistry की बहन अल्लू मिस्त्री से हुई। यही वजह थी कि सिमोन साइरस को अंतिम विदाई देने पहुंची थी। अब भले ही सिमोन व्हीलचेयर पर नजर आ रही हों, लेकिन एक समय था जब वो cosmetic brand Lakme की पूरी कमान संभालती थी और इससे कई दशकों तक भी जुड़ी रही। सिमोन tata group के कई बिजनेस में भी अहम रोल निभाती रही। उन्नीस सौ बयासी से 2006 तक वो टाटा ऑयल मिल्स की chairperson भी रही। सिमोन साल उन्नीस सौ बासठ में आज के जाने माने ब्रांड Lakme के बोर्ड से जुड़ी, जो कि टॉमको यानी टाटा ऑयल मिल्स कंपनी का हिस्सा था और इसे सब्सिडरी कंपनी के तौर पर उन्नीस सौ तिरपन में लॉन्च किया गया था। लेकिन सिमोन की सूझबूझ ने Lakme को आइकॉनिक ब्रांड बना दिया। सिमोन उन्नीस सौ बयासी में Lakme की chairperson बनी। सिमोन जब विदेश जाती थी तो वो ब्यूटी प्रोडक्ट सैंपल साथ में लेकर आती थी और उन्हें केमिस्ट को देती थी ताकि उनके स्पेसिफिकेशन के बारे में पता किया जा सके और Lakme को और बेहतर बनाया जा सके। Lakme ब्रांड को खड़ा करने के लिए उस जमाने की कई बड़ी बॉलीवुड एक्ट्रेसेस जैसे रेखा, हेमा मालिनी और जया प्रदा को Lakme के एडवर्टाइजमेंट में लिया गया। तो वहीं साल उन्नीस सौ तिरानवे में टॉमको को हिंदुस्तान यूनिलीवर के साथ मर्ज कर दिया गया और साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में Lakme की पूरी हिस्सेदारी हिंदुस्तान यूनिलीवर को मिल गई। अब बात करें साइरस और रतन टाटा के बीच के विवाद की। दरअसल रतन टाटा के रिटायर होने के बाद दिसंबर 2012 में साइरस को टाटा संस का chairperson बनाया गया। हालांकि साल 2016 में उन्हें इस पद से हटा भी दिया गया। अचानक साइरस मिस्त्री को हटाए जाने से हर कोई हैरान था, क्योंकि साइरस मिस्त्री जब टाटा संस के chairperson बने थे तो उस समय कंपनी का कारोबार करीब 100 अरब डॉलर के आसपास था। तब मिस्त्री से ये उम्मीद जताई गई कि वो साल 2022 तक इस कारोबार को 500 अरब डॉलर का बना दे।
लेकिन अचानक टाटा संस के बोर्ड ने 24 अक्टूबर 2016 को साइरस मिस्त्री को chairman के पद से हटा दिया। टाटा बोर्ड ने आरोप लगाया था कि साइरस मिस्त्री की अगुवाई में tata group की रफ्तार सुस्त हुई और ग्रुप उस रफ्तार से आगे नहीं बढ़ा जैसी की एक्सपेक्टेशन उनसे की गई थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साइरस मिस्त्री और रतन टाटा के बीच कई बातों को लेकर तकरार रही, जिसमें tata group इलेक्शन के लिए चंदा कैसे दें, कौन से प्रोजेक्ट और किस प्रोजेक्ट में कैसे इन्वेस्ट किया जाए, साथ ही tata group को अमेरिकी फास्ट फूड चेन से जोड़ना चाहिए या नहीं, ऐसे ही कुछ मुद्दे रहे जिन्हें लेकर कहा जाता है कि दोनों के बीच मनमुटाव के साथ विवाद भी गहराते रहे, जिसकी वजह से साइरस को chairman पद से हटा दिया गया और मामला कोर्ट में चला गया। मार्च 2021 में सुप्रीम कोर्ट ने national company law appellate tribunal के दिसंबर 2019 के आदेश को रद्द कर दिया था, जिसने साइरस को टाटा संस लिमिटेड के अध्यक्ष के रूप में बहाल किया था। एसपी ग्रुप यानी कि शापूरजी पलोनजी ग्रुप और साइरस मिस्त्री ने अप्रैल 2021 में सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, लेकिन इस साल मई में सुप्रीम कोर्ट ने टाटा बनाम मिस्त्री कानूनी मामले में साइरस की पुनर्विचार याचिका को खारिज कर दिया था। साइरस मिस्त्री की दुखद मौत उनके परिवार के लिए एक दोहरा झटका है, क्योंकि पलोनजी मिस्त्री का इसी साल जून में तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया था। पलोनजी मिस्त्री साइरस के पिता हैं। रतन टाटा और मिस्त्री के बीच जारी सार्वजनिक विवाद के बीच सिमोन के साइरस के अंतिम संस्कार में पहुंचने को अब सिमोन की तरफ से, उनके परिवार की तरफ से साइरस के लिए अंतिम विदाई के रूप में उनको सम्मानित किया जाना माना जा रहा है। तो आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी, अपने फीडबैक्स हमारे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आगे भी इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए, देश विदेश से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए News Tak.